हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा youtube channel Technicalsamay. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं solar charger controller के बारे में। दोस्तों मान लीजिए आपके पास 330 वोल्ट की प्लेट है वाट की और 36 वोल्ट वो निकाल रही है और अब आपको उससे चार्ज करनी है 12 वोल्ट की बैटरी या फिर 24 वोल्ट की बैटरी, तो उसके लिए आपको कौन सा कंट्रोलर चाहिए इसके बारे में बात करूंगा और इसको मतलब जो कंट्रोलर है उसको दिखाऊंगा और इसके बारे में हम बात करेंगे। आपको ये video पूरा देखना है और ध्यान से देखना है। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं video.
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं solar charger controller Smarton prime plus MPPT technology का ये कंट्रोलर है, बहुत अच्छी क्वालिटी है और इसमें आपको डिस्प्ले भी मिलती है जिसमें आपको पता चलेगा कितनी battery charge होगी और कितनी बैटरी में अभी बैकअप है। और ये इसका ख़ास फीचर्स है। और इसके अलावा इसके जो कनेक्शन होते हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं सोलर बैटरी का, सोलर बैटरी के इसमें कनेक्टर में जाएगा, आप यहाँ पे लिखा हुआ है प्लस माइनस, उसके हिसाब से लगेगा। और फिर बैटरी का है और फिर यहाँ पर आउटपुट का इन्वर्टर में जाएगा और ये लाइट की जो तार है लाइट बोर्ड में जाएगी। इस तरह इसका कनेक्शन हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है, कोई ज़्यादा दिमाग लगाने की इसमें आपको ज़रूरत नहीं है। और आप एक बार फिर भी इसको मैं थोड़ा बड़ा करके और पीछे से इसके कनेक्टर दिखाता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके कनेक्टर आउटपुट पावर प्लस यानी कि ये पैनल के हैं और बैटरी के प्लस बैटरी का है, इसमें सोलर के लगेंगे और दूसरे में बैटरी वाले में बैटरी के लगेंगे, जिसमें पी प्लस लिखा हुआ है यानी कि पैनल का प्लस और माइनस, इस तरह से इसके कनेक्शन होंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं और, और यहाँ पर इसकी डिटेल भी आप जान सकते हैं। 12 वोल्ट 24 वोल्ट दोनों में ये काम करेगा। तो आप इस तरह इसको परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इसके अलावा कोई भी आपको जानकारी चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे।
तो दोस्तों मैंने आपको बताया ये solar charger controller, अगर आपकी 12 वोल्ट की बैटरी है, 24 वोल्ट की है, इससे आप 24, 12 और वोल्ट की battery charge कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। इसका लिंक मैंने आपका डिस-, आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप इसको परचेज कर सकते हैं। और अगर इसके अलावा कोई भी आपका सवाल हो तो आप कमेंट करें, हम उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नई video में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।